Hello everyone, welcome to chemistry with Karan. आज हम करेंगे एक बहुत ही ज्यादा important session, how to score 100 marks in chemistry boards examination. आज का टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो पूरे वीडियो के एंड तक आप बने रहिएगा। Know from a 100 marks scorer की स्ट्रैटेजी आपकी क्या होने वाली है। मैं हूं करणदीप सिंह और मेरे क्लास ट्वेल्थ एग्जामिनेशन में बोर्ड्स में 100 आउट ऑफ 100 थे chemistry में। मैं आपको बहुत ही अच्छे से गाइड करूंगा कि आपको क्या-क्या चीज़ें कैसे कैसे करनी है। चलिए इस वीडियो को यार शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि 100 marks कभी भी एक चीज़ से नहीं आते। लोग बोलते हैं मेहनत कर लो, अच्छे से पढ़ लो, 100 में से 100 आ जाएंगे। People say that you do hard work, you study whole night, whole day, you will get 100 marks in a subject. That is completely false. I'm not saying that hard work is not required, but there are several things which adds on and leads to a full perfect 100 marks. तीन चीजें होती है यार। पहले होता है हमारा नॉलेज, ठीक है। सबसे फर्स्ट चीज नॉलेज। ऑब्वियस सी बात है, पढ़ना तो पड़ेगा ही ना। पढ़ने के साथ साथ कुछ चीजें और ऐड होती हैं। पढ़ना तो आपको डीप स्टडी करनी ही पड़ेगी, you have to do deep study, deep study करनी पड़ेगी, प्लस आपको रिविजन्स करने पड़ेंगे, ठीक है। और मतलब मैं तो बोलूंगा कि अगर 2 रिवीजन कर पाओ तो बेस्ट है। फिर बात आती है आपका आंसर प्रेजेंटेशन। आपको आता अगर सब है, लेकिन आप अगर लिख नहीं पा रहे हो उस ढंग से, तो आपको 100 में से 100 शायद ना मिल पाए, ठीक है। 100 marks is not the only game of knowledge. आपको लिख के आना चाहिए। टॉपर की आंसर शीट का अलग ही चीज़ होता है, ठीक है। तीसरी चीज़ होता है टाइमली कंप्लीशन ऑफ पेपर, मतलब आपकी स्पीड। आपको आता भी सब है, आप लिख भी अच्छे से रहे थे, लेकिन आप लिख 3 घंटे में उसको नहीं पाए तो कोई फायदा नहीं होगा आपका, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। देखो, नॉलेज के लिए डीप स्टडी हो गया, रिवीजन हो गया। अब यहाँ इस वीडियो को दो, अ, मतलब मैक्सिमम मैं मान के चलता हूँ दो बोर्ड्स के बच्चे देख रहे होंगे। First will be CBSE board, जो I guess majority will be there, and second will be ISC board, ठीक है। मैं तो ऑब्वियसली इनमें से एक ही में रहा होऊंगा, but I will be guiding you both, because मैं उस चीज़ से गुजर चुका हूँ, तो मैं पढ़ा भी रहा हूँ कुछ सालों से, तो I know well how to score 100 marks. CBSE को तो बेसिकली मैं बोलूँगा NCERT is sufficient for the book.
आप कोई रेफरेंस लेना चाहे तो आप ले सकते हैं, but NCERT I guess is sufficient, ठीक है। आईएससी के लिए बोलूँ तो आपकी जो बुक्स होती हैं स्कूल में, आपकी जो बुक्स चल रही होती हैं that is more than sufficient, आपको उसको ही अच्छे से पढ़ना है। और अगर आप चाहते हो तो आप एनसीईआरटी रीड कर सकते हो, because that will anyways benefit you in for your JEE mains examination. Okay, start करते हैं। तो बेटा सबसे पहले नॉलेज के लिए हमारा सिलेबस क्या है, we have physical chemistry, we have inorganic chemistry and we have organic chemistry. Read तो आपको करना ही करना है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या-क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या-क्या है सब में, और प्लस आपको रिवीजन कैसे करना है, how to do revise, how to revise, how to revise और how to do revision. Okay, तो सबसे पहले आता है हमारा फिजिकल chemistry का सेगमेंट। तो देखो पढ़ना तो आपको सब कुछ है, बट आपको ध्यान क्या-क्या रखना है रिवीजन के लिए। मैं इसको लिख देता हूँ रिवीजन के लिए, ठीक है। सबसे पहले आप काम क्या करो, जो मैंने भी किया था, आप एक फॉर्मूला लिस्ट प्रिपेयर करो। हमारे पास जो चैप्टर है, जैसे हमारे पास सॉलिड स्टेट हो गया, सॉल्यूशंस हो गया, इलेक्ट्रो हो गया, काइनेटिक्स हो गया, इनके आप फॉर्मूला लिस्ट प्रिपेयर कर लो, एक जगह पे लिख लो, ठीक है, एक, एक ही जगह पे लिख लो और just paste it on a wall और paste it at a place where you study, so that you get to see it more and more times. आपके नज़र बार बार पड़ेगी तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। क्या इसका यूज़ है, आपके क्वेश्चन पहली बात तो सही होंगे और इसका मैं आंसर प्रेजेंटेशन में भी आगे रोल बताऊंगा, इसलिए स्किप मत करना वीडियो। आपने एक भी पॉइंट स्किप किया आप 100 में से 100 में अटक सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई। दूसरी बात आती है यार यूनिट्स की। फिजिकल chemistry में यूनिट्स का सबसे ज़्यादा ध्यान देना होता है, इसीलिए मैं तो बोलूँगा, मैं ये रिकमेंड करता हूँ और मैं ये हमेशा खुद से भी फॉलो करता हूँ कि न्यूमेरिकल्स में हमेशा विद यूनिट्स लिखो। अब सर विद यूनिट्स का मतलब क्या है, जैसे delta T F is equal to K F into M होता है, हम सबको पता है। हम यूनिट में गड़बड़ी कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप यूनिट के साथ ही लिखो। मान लो 273 केल्विन, या फिर मान लो सॉरी मान लो 0.06 kelvin is equal to K F आपको निकालना है, ठीक है, के एफ आपको निकालना है। मोलैरिटी मान लो समथिंग ए दे रखी है, इसको लिख दो मोल पर केजी, मोल पर KG. Write the units along with it so that आप कभी भी गलती नहीं करोगे, ठीक है। और आपको यूनिट्स का प्रॉपर ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है कि आपको पूछा ग्राम में गया था आप केजी में निकाल के चले आ रहे हो, आपको पूछा किलो जूल में गया था आप जूल में लिख के आ रहे हो, ऐसी गलतियां आपको नहीं करनी है, ठीक है।
और रही बात यार न्यूमेरिकल प्रैक्टिस की, तो ये तो आपको फिजिकल chemistry में करना ही करना पड़ेगा। मैं बोलूँगा कि या इसके लिए कोई प्रैक्टिस बुक ले सकते हो या फिर आप अपने पेपर्स को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। ये हुआ फिजिकल chemistry का सारा काम। चलते हैं आगे इनऑर्गेनिक chemistry पे। तो मैंने as usual I had already mentioned that you have to completely deeply study your book. वाह, completely deeply, you have to completely as well as deeply study your books. मैं बात करता हूँ अब रिवीजन के लिए। तो रिवीजन के लिए सबसे पहले तो आप क्या करो, शॉर्ट और माइक्रो नोट्स बनाओ, है ना, एक कॉपी बना लो शॉर्ट नोट्स के लिए, जिसमें आप कैसे कैसे क्या क्या लिखना है। पी ब्लॉक में जैसे आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे सारी रिएक्शंस, जितनी आपकी सिलेबस में रिएक्शंस हैं उनको एक ही जगह पे लिख लो, एक पेज में। जितने आपके स्ट्रक्चर्स हैं P four O six, P four O ten और जो भी जो भी आपके स्ट्रक्चर्स हैं आप उसको एक जगह पे लिख लो। Oxy acids, oxy acids, phosphorus, chlorine, sulphur, structure plus जो भी इंफॉर्मेशन है उनको एक ही जगह पे शॉर्ट में लिख लो, क्योंकि ये सारी चीज़ें हैं जो बार-बार रिपीट होती हैं और जिनमें आपको याद रखने की ज़रूरत है। तो अगर आपकी एक अलग से एक जगह पे लिखा रहेगा तो that would be very beneficial for you. समझ में आ रहा है बात? ऑर्डर्स, भाई इस पे तो दिमाग खराब कर देते हैं, चाहे जेई मेंस हो चाहे बोर्ड्स हो, पूछ लेगा। इसी बार पूछा था 26 फरवरी शिफ्ट 2 में पूछा था इसी बार, electron gain enthalpy of group 16, कुछ भी पूछ सकता है, कोई भी ऑर्डर पूछ लेगा। Melting point, boiling point, bond dissociation energy, it can ask anything आपसे। Ionization energy, electron affinity, electronegativity, electron gain enthalpy, melting point, boiling point, कुछ भी पूछ सकता है आपसे। एक्सेप्शंस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज़ एक्सेप्शन होती है, ये आपको याद रखनी पड़ेगी। तो इसीलिए आप भूल ना जाओ और आपको पूरी बुक में ढूंढना पड़े। भाई ऑब्वियस सी बात है यार, 100-200 पेज की बुक में ढूंढना, it's better to just have a 10 और 5-10 पेजेस नोट्स, शॉर्ट माइक्रो नोट्स, जिसमें सारी चीज़ें एक जगह पे लिखी हैं। आप बार-बार इसको रीड कर सकते हो, छोटा बुक, छोटी कॉपी है। That is a human tendency. Okay, now what to study in D N F block, basically what to revise in D N F block. ठीक है, पहली चीज़ reactions of K M N O four and K two C R two O seven, सारी की सारी जो रिएक्शंस हैं कि एफ ई प्लस टू को ऑक्सीडाइज कर देता है एफ ई प्लस थ्री में, यूजिंग कितने इलेक्ट्रॉन्स, यूजिंग कितना एच प्लस, ये आपको याद करनी पड़ेंगी। बेसिकली याद नहीं होता, आपको एक समझना पड़ेगा ये हो कैसे रहा है, फिर आप खुद ही कर ले जाओगे। ठीक है, ट्रेंड्स याद रखने पड़ेंगे, ट्रेंड्स याद रखने पड़ेंगे, खासकर एटॉमिक रेडियाई का।
और यहाँ पे लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन भी बीच में आता है। वो सब चीज़ें आपको रिवाइज करके अलग से लिख लेनी है, आपको अलग से लिख लेनी है सो दैट आपको टाइम ना वेस्ट करना पड़े। अब आते हैं ऑर्गेनिक chemistry, जिससे तो पूरा मतलब संसार ही डरता है, मैं सही बताऊं, जिससे पूरा मतलब आधा बच्चा तो आधा class 12 तो डरता ही होगा। I am literally saying this, ठीक है। तो बच्चों सीबीएसई वालों, पहली चीज़ आपका तो 99% आपका ऑर्गेनिक एनसीईआरटी से ही आता है। हाँ, आपको understanding is required, understanding obviously आपको थोड़ी ज़्यादा चाहिए होती है, that is for safety purpose, but अगर आप चाह रहे हो तो आपको 99% आपका एनसीईआरटी से ही आता है, बट स्टिल आप कुछ और चीज़ें भी प्रैक्टिस डेफिनेटली करना अगर 100 लाना चाहते हो तो। आईएससी आप अपना स्टडी, अपनी बुक स्टडी करो जो भी आपकी चल रही है, प्लस एनसीईआरटी अगर आपको टाइम मिले। अच्छा, अब बात आती है यार सबसे important point, very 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 important, चार लगा लो, ठीक है। Make separate notebook for named reactions. जितनी भी नेम्ड रिएक्शंस है आपके सिलेबस में, वुड्स हो गया, वैसे तो ये 11th का है, फिर आपका एल्डोल हो गया, आपका कानीजारो हो गया, आपका कौन सा हो गया, अ, हॉफमैन ब्रोमामाइड हो गया, ठीक है, आपका विलियमसन ईथर सिंथेसिस हो गया, आपका रीमर टीमन रिएक्शन हो गया, कार्बाइल अमीन रिएक्शन हो गया, सबका अलग से लिख लो, एक कॉपी बना लो, बड़ी सी कॉपी, कोई मतलब छोटी कॉपी ले लो, हर एक पेज पे एक रिएक्शन खत्म करो, वन पेज वन रिएक्शन। आज से एक नारा है, वन गोल, आज से पेपर तक, वन पेज वन रिएक्शन। और उसका भी मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। आप क्या करो, रात में या फिर दिन में कभी भी आप एक टाइम निकाल लो, 1 आवर का एटलीस्ट या हाफ एन आवर का, आप एक कोई रिएक्शन पकड़ो, उसको अच्छे से पढ़ो, समझो और उसको एक पेज पे लिख डालो। हर दिन ऐसे करो तो रिएक्शंस आपकी प्रिपेयर भी हो रही हैं, नोट्स भी अलग से बन जा रहे हैं, पेपर के लिए आपके पास रिवाइज करने के लिए एक अलग कॉपी भी बन जा रही है ताकि आप जल्दी पढ़ सकते हो। ऑर्गेनिक बहुत ज़्यादा वेटेज कैरी करती है और नेम रिएक्शंस हद से ज़्यादा वेटेज कैरी करती है। नेम रिएक्शंस आपसे वो नोट्स में पूछ सकता है, आपसे वो एक्सप्लेन में पूछ सकता है, आपसे वो कन्वर्जन्स में पूछ सकता है, आपसे वो कंप्लीट दी रिएक्शंस में पूछ सकता है, आपसे वो M C Q, M C Q में पूछ सकता है, किसी आपसे वो मैच इट में पूछ सकता है, पूछा भी है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और प्रैक्टिस कन्वर्जेंस, मैं तो बोलूँगा इसके लिए भी एक आप एक कॉपी लगा लो। मैंने अराउंड, मैं सही बोलूँगा, मैं मतलब मैंने मोर देन 500 कन्वर्जेंस प्रैक्टिस किए थे, मोर देन 500, 300 टू 500, आई बी मतलब ऑनेस्ट। अगर मैं देखूँ मतलब 500 प्लस भी आप मान सकते हो अगर आप मॉडल पेपर और प्रीवियस पेपर को गिन लो। अदरवाइज मैंने पेपर्स को हटा के तो 300 टू 500 आराम से लगाए थे, आप उनको भी काउंट कर लोगे तो 500 प्लस जा सकता है मेरा कन्वर्जन प्रैक्टिस।
मेरी जितनी बुक्स मुझे मिल रही थी ना आईएससी में, लाइब्रेरी में, मेरे स्कूल में, मैंने सबके कन्वर्जन्स प्रैक्टिस किए थे, सबके कन्वर्जन्स प्लस पेपर्स पे, प्लस इंटरनेट से, प्लस यूट्यूब से मैंने कन्वर्जन्स की बहुत अच्छी प्रैक्टिस कर रखी थी। ठीक है, you have to practice your conversion जितने जितने आप कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि मैं कन्वर्जन की सीरीज स्टार्ट करूं यूट्यूब पे, तो just give me a comment in the comment section below. Okay, अब बात आते हैं आंसर राइटिंग। तो बेटा याद रखना, आंसर राइटिंग का इंपॉर्टेंट पॉइंट है your answer should be self explanatory. यहाँ पे सेल्फ अंडरस्टूड कुछ नहीं होता है, या फिर सेल्फ हटा दो, इट इज अंडरस्टूड कुछ नहीं होता है। बच्चा क्या सोचता है, मैं इतना लिख देता हूँ, बाकी एग्जामिनर को तो ये पता ही होगा, वो समझ जाएगा। Examiner is definitely capable enough to understand, but your answer should be such that कि इंसान को कुछ नहीं आता। तुम्हें ऐसे लिखना है कि मुझे कुछ, मैं मान लो मैं तुम्हारी कॉपी चेक कर रहा हूँ, I don't know a single thing, तुमसे उसने एल्डोल पूछा है, ठीक है, तुम उसको एग्जाम्पल दे के आ रहे हो एसिडल्डिहाइड का, बहुत बढ़िया मैम, बहुत बढ़िया बात है। बट अगर एक 100 मार्क्स वाला बंदा वही है जो एक मार्क्स की भी कसर ना छोड़े, ठीक है, 100 लाने हैं तो you don't have to give any chance to your examiner to deduct your marks. आपको अपने नंबर काटने का एक मौका भी नहीं देना है कि यहाँ पे तो वो सोच सकता है कि उसने फॉर्मेल्डिहाइड का एग्जाम्पल क्यों नहीं दिया, तो आपको लिखना पड़ेगा कि एसिडल्डिहाइड देता है, फॉर्मेल्डिहाइड नहीं देता, क्योंकि उसके पास अल्फा एच नहीं है। जस्ट मेंशन थिंग्स, अंडरस्टूड वाला खेल नहीं खेलना है हमें, ठीक है। अगर बच्चा भी पढ़ रहा है ना तो बच्चे को भी समझ में आना चाहिए। इक्वेशंस ऑलवेज बैलेंस्ड, इससे मेरी एक बहुत अच्छी मेमोरी जुड़ी हुई है, मैं बताता हूँ आपको, बहुत अच्छी मेमोरी जुड़ी है, मैं आपको बताता हूँ। ऑलवेज बैलेंस्ड, देखो लोग यहाँ पे आपको दो तरीके की इक्वेशंस मिलती हैं, या तो वो ऑर्गेनिक हो सकती है या तो वो आपकी इनऑर्गेनिक हो सकती है। देखो इनऑर्गेनिक अगर आप बैलेंस नहीं करोगे तो कुछ नहीं मिलेगा, मार्क्स ही नहीं, मतलब आधा ही आधा ही एक नंबर मिल जाएगा, बाकी नहीं मिलेगा। दो नंबर का अगर है तो एक मिलेगा या आधा मिलेगा, नहीं मिलेगा बाकी, ठीक है। ऑर्गेनिक में क्या है, चांसेस है, मतलब मिल तो हमेशा जाता है, मैं मोस्टली बोल रहा हूँ आपको पूरे नंबर मिलेंगे चाहे बैलेंस ना करो, बट स्टिल अ टॉपर की आंसर की वही होगी जो फिर से मैं बोल रहा हूँ, एक भी मौका ना दे काटने का। क्योंकि अगर 98 या 99 आपके जा रहे होते हैं ना, 98, 97, 99, तो एग्जामिनर क्या करता है ना, कॉपी दोबारा चेक करता है, वो ढूंढता है मौका कि कहीं स्लाइट भी गलती मिले ना, मैं उसका मौका देख के पेपर में नंबर काट दूं और बंदे को 99 पर रोक दूं। मैं टेंथ में दो सब्जेक्ट्स में 99 पर रुका था, मैं ही जानता हूँ कि वो कैसा लगता है, ठीक है। इसीलिए आपको मौका नहीं देना है कि वो एग्जामिनर आपका मार्क्स काटे, ठीक है। ऑर्गेनिक में भी आप सारे कन्वर्जन्स में बैलेंस करो।
आप एक्सप्लेन दी रिएक्शंस कर रहे हो, एक्सप्लेन कर रहे हो कोई रिएक्शन, आप कोई एग्जाम्पल दे रहे हो, एक्सप्लेन कर रहे हो, या फिर आप कोई एग्जाम्पल दे रहे हो, ट्राई करो टू दी बैलेंस, ट्राई करो टू बैलेंस दी इक्वेशन, ठीक है। Make structures wherever possible. अगर आपको अभी रियलाइज नहीं हो रहा ना, तो एक टाइम बाद अगर आप आगे कॉलेज में जाओगे you will definitely realise this, ठीक है। मेक स्ट्रक्चर्स। आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, सपोज करो, वैसे बच्चों वाला क्वेश्चन है, मैं एक बस एक एग्जांपल देने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, I am just citing an example कि आपका फिनॉल है, this is, this is your phenol, ठीक है। Phenol is ortho para directing, ठीक है, ऐसा क्यों? तो बच्चा क्या करेगा, बच्चा लिख के चलाएगा it increases electron density at ortho para positions. और एक टॉपर आंसर की जो होती है 100 मार्क्स वाली, वो क्या करेगा, वो ये तो लिख के आएगा ही, बट टीचर को प्रूफ तो करके दो, टीचर को रेजोनेंस बना के प्रूफ तो करो, ड्रॉ रेजोनेंस एंड प्रूफ करो उसको। ये लो भैया, ये लो, ऑर्थोपैरा पे डेंसिटी इंक्रीज हो रही है, है ना। तो आपको ये चीज़ें प्रूफ करनी पड़ेंगी, nothing is understood, that makes your answer key या 100 नंबर आंसर की, ठीक है। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। Always write the formula in numericals and explain the terms involved. वही बात आ रही है, मैंने आर एन एस का फॉर्मूला दे दिया, K is equal to A E की power minus E A by R T. अब भाई लिख के आपने सॉल्व कर दिया, अब टीचर नंबर काट लेगा, मुझे क्या पता के क्या है, मुझे क्या पता ए क्या है, मुझे क्या पता ई ए क्या है, मुझे क्या पता आर क्या है। एक्सप्लेन एवरीथिंग कि के क्या है रेट कांस्टेंट, ए क्या है प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर, ई ए क्या है एक्टिवेशन एनर्जी, आर क्या है गैस कांस्टेंट। एक्सप्लेन करो, हर चीज़ को साथ में लिखो, न्यूमेरिकल्स में भी लिखो, चाहे डिटेल में लिखो, थ्योरी में, कहीं पे भी आप अगर कोई फॉर्मूला यूज़ कर रहे हो तो उसको आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। और एक और चीज़, आपने एक क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन भले एक नंबर का है, क्वेश्चन भले एक मार्क्स का है या दो मार्क्स का है, तुमसे कोई न्यूमेरिकल सॉल्व करवा रहा है, आप वैल्यू पुट करने से सबसे पहला जो आपका स्टेप होगा, स्टेप 1, वो होगा फॉर्मूला। फिर आप इसको सॉल्व करोगे, फिर आप वैल्यूज पुट करोगे।
फिर आप सॉल्व करोगे, फिर आप फाइनल आंसर लिखोगे। समझ में आ रही है बात? क्लियर है? बढ़िया। Write the name of reactants and products in conversions. या आधे बच्चों भूल जाते हैं। जैसे मान लो तुमसे मैं पूछूं फिनॉल टू, आपसे रीमर टीमन रिएक्शन पूछी है, रीमर टीमन रिएक्शन पूछी है, आपने थ्योरी में लिख दिया, लाइंस में लिख दिया। आप जब इसको इक्वेशन में रिप्रेजेंट करते हो, आप बस लिख देते हो phenol plus chloroform plus K O H gives to salicylaldehyde. तो बेटा यहाँ पे काम करो, फॉर अ बेटर आंसर यहाँ पे लिखो फिनॉल, यहाँ पे लिखो सैलिसिल्डिहाइड, ठीक है। इवन आप बैलेंस भी करो, आगे वाले प्रोडक्ट्स भी लिखो, जब आपके बनते हैं के सी एल प्लस वाटर, आप लिखो और बैलेंस भी करो, ठीक है। आप लिखो और यहाँ पे बैलेंस भी करो, ठीक है। <clears throat> अ, हाँ, तो यहाँ पे थ्री एच टू आप बैलेंस भी करो। समझ में आ रही है बात? हर चीज़ें प्रॉपरली आप मेंशन करो, अपना नीचे नाम भी लिखो, this is what is a topper answer, ठीक है। अब बात आती है हमारे तीसरे सेगमेंट की, विच इज टाइमली कंप्लीशन। और ये तो तभी आएगा आपके पास अब जो टाइम बचा है, जो टू थ्री मंथ्स का टाइम बचा है, उसमें आपको रिवीजन करना है, आपको मॉडल पेपर लगाने हैं और आपको प्रीवियस ईयर सॉल्व करना है, ठीक है। But with the time limit of three hours. कोई टाइम, जिस टाइम पे आपका पेपर होता है ना, आईएससी वाले दो से पाँच, सीबीएसई वाले सुबह वाला टाइम, उठो उतने बजे बैठ जाओ, क्लॉक लगा लो, घड़ी लगा लो, घर वालों को बता दो, उसको सॉल्व करो उसी तीन आवर्स में। Be honest with yourself, three hours में सॉल्व करो, देखो आप कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। और प्रेफरेबली जाओ और get it check by your teacher in your school, check तुम कितना प्रोग्रेस कर पा रहे हो। और तीन घंटे का टाइम मतलब तीन घंटे का टाइम, नो डिसऑनेस्टी, वरना वहां पे आप पूरा नहीं कर पाओगे टाइम, समझे? With time limit of three hours you have to solve. Without time तो मैं भी कर लूंगा, कोई भी पेपर दे दो यार, मैं कर लूंगा उसको, कोई भी कर लेगा। अब बात आती है पेपर के टाइम पे क्या करना है या पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है। मैं तो बोलूंगा कि जो आपको आ रहा है आप उससे स्टार्ट करो, आप स्पेस छोड़ते जाओ, स्पेस छोड़ते जाओ, और आप जो आपको आ रहा है अटेम्प्ट that फर्स्ट, उससे आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट अप होगा। एंड डेफिनेट सी बात है ना कि आप पहले से कुछ सोच के गए और वो सेगमेंट अगर आपका डिफिकल्ट आ गया तो आप फिर क्या करोगे, आप लैक कर जाओगे, आपका कॉन्फिडेंस भी गिर जाएगा। अटेम्प्ट वो करो जो आपको आ रहा होता है, उस कॉन्फिडेंस से फिर आप बाकी चीज़ें भी सॉल्व कर सकते हो।
आई होप आप लोग को ये सारी मेरी tips and tricks समझ में आई होंगी for getting 100 marks in your class 12 chemistry board exams. अपनी सजेशंस, अपनी क्वेरीज, अपने रिव्यूज नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay tuned with chemistry with Karan. Thank you so much.